तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही हो गए। तो स्वागत है आपका बाजार को पलटनी एपिसोड नंबर नाइन्थ में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही नीचे कमेंट कीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो प्लीज़ आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि आप मेरे लिए जो है फोर्टी कमेंट कर दीजिएगा। अगर आप मेरे लिए फोर्टी कमेंट कर दोगे तो मैं आपके लिए जो अगला एपिसोड है वो बहुत जल्द लेके आऊंगा। और साथ ही हो सकता है कि वीडियो के बीच में आपको जो है थोड़ी बहुत आवाजें आ जाएं, उसके लिए मुझे माफ कीजिएगा। ये आवाजें इसलिए आती हैं क्योंकि मैं वीडियो बाहर खड़े होकर बनाता हूँ। मुझे वीडियो बाहर खड़े होकर इसलिए बनानी पड़ती है क्योंकि मेरे पास खुद का रूम नहीं है यहाँ जो है वीडियो बनाने के लिए, तो प्लीज मुझे माफ कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में हम देखते हैं यहाँ पे जो होता है फ्ले ये बोल रहा होता है बेबीलोन के बारे में। ये बोलता है बेबीलोन में यहाँ पे जो है सारे सोल्जर आते हैं, चाहे वो सोल्जर यहाँ पे होली के नाइट्स के अगेन हो या फिर कोई पुराना होली का नाइट हो, वो भी जो है यहाँ पे आता है। तभी जो फ्ले की तलवार होती है ये बोलती है कि यहाँ पे जो है कोई मैटर नहीं करता कि तुमने कितनी बड़ी गलती की है, तुमको माफ कर दिया जाएगा, बस तुम्हें जो है स्ट्रॉन्ग होना है। जो बेबीलोन है वो जो है इसी तरह काम करता है। जिसके बाद फ्ले बोलता है कि मुझे जो है यहाँ पे किसी बंदे को ढूंढना पड़ेगा जो मॉन्स्टर को हराने में मेरी जो है हेल्प कर सके, और इस काम के लिए ये जो जगह है ये जो है बिल्कुल परफेक्ट है। यहीं पे जो होता है ये सोल्जर ये बोलता है कि मेरा नाम एले है और यहाँ पे ये लेक्सिया कहता है कि आप लोग यहाँ पे आए, मुझे काफी ज्यादा खुशी मिली, मेरे लिए सम्मान की बात है कि मैं जो हूँ आपके साथ यहाँ पे जो हूँ काम कर सकता हूँ। जिसके बाद लेक्सिया बोलती है आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मेरे फादर के मरने के बाद ये जो है मेरी जिम्मेदारी है कि मैं उनके सपने को यहाँ पे जो हूँ पूरा करूँ। वैसे आपने यहाँ पे जो है काफी सिक्योरिटी को चेंज कर दिया है। जिसके बाद जो ले होता है ये बोलता है कि हाँ थोड़ा बहुत मैंने चेंज किया है। फिर ले बोलता है मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं आपके फादर की बिल्कुल भी हेल्प नहीं कर पाया। यहाँ पे लेक्सिया बोलती है इसका मतलब मेरे जो फादर है उनके लास्ट पलों में आप जो है उनके साथ थे। तो ले बोलता है कि हाँ मैं जो है उनके साथ था, लेकिन मैं उनकी हेल्प नहीं कर पाया, प्लीज मुझे माफ कर दीजिएगा। लेक्सिया बोलती है कोई बात नहीं, मुझे जो है अपने फादर के जो अधूरे काम है उनको जो है पूरा करना है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि हम दोनों मिलकर यहाँ पे जो पीपल हैं उनकी जो है रक्षा करें। लेक्सिया यहाँ पे जो बाकी सोल्जर होते हैं उनको बोलती है कि तुम लोग जाओ और यहाँ पे जो कंट्री है उसे जो है देख के आओ। यहीं पे फ्ले बोल रहा होता है कि एक रात किसी लॉज में रुकने के जो है हंड्रेड गोल्ड कॉइन लगते हैं, अगर तुम्हें खाना चाहिए तुम्हें जो है एक एक्स्ट्रा गोल्ड कॉइन देना पड़ेगा। तभी जो फ्ले की तलवार होती है ये जो होती है यहाँ पे एक कवच देखती है अपने लिए, ये बोलती है कि तुम जो इसे ले लो। यहाँ पे फ्ले बोलता है कि नहीं ये बहुत ज्यादा महंगा है। यहाँ फ्ले की तलवार बोलती है कि तुम उसकी टेंशन क्यों लेते हो, अगर तुम्हें पैसे चाहिए तो तुम जाओ और जो मॉन्स्टर है उसे मारो और तुम्हें जो है पैसे मिल जाएंगे।
तभी यहाँ पे शॉप का ओनर बाहर आता है और ये बोलता है कि आपको कुछ चाहिए? तो यहाँ फ्ले बोलते हैं कि हाँ मुझे जो है ये चाहिए। यहाँ पे ओनर बोलता है कि अगर आपको ये चाहिए तो मैं आपके लिए जो हूँ बना देता हूँ अपने हाथों से।
जिस
इसके बाद फ्ले यहाँ पे जो है अंदर आ जाता है। यहाँ पे ओनर बोलता है कि मैंने आज से पहले ऐसी जो तलवार है वो कभी भी नहीं देखी। यहाँ फ्ले की तरह बोलती है कि सुना फ्ले, इसने जो है क्या कहा है?
जो ये
बंदा होता है ये बोलता है कि मैं 500 गोल्ड कॉइन लूँगा इसको जो है बनाने के, जिसके बाद फ्ले कहता है कि नहीं रहने दो और ये बाहर आ जाता है। यहाँ फ्ले सोच रहा होता है कि जो बेबीला है उसके अंदर सही में बहुत ज्यादा जो प्राइस है वो जो है हाई है यहाँ पे। तभी यहाँ पे कुछ सोल्जर आ जाते हैं और ये बोलते हैं क्या तुम हमारे साथ हंटिंग पे चलना पसंद करोगे? अगर तुम हमें यहाँ पे जो है मॉन्स्टर को मारने में हेल्प करोगे तो तुम्हें हम अपनी टीम में ले लेंगे। फ्ले बोलता है कि नहीं मैं जो हूँ अकेले काम करता हूँ। जिसके बाद ये बंदा बोलता है लगता है कि तुम जो कोई पुराने यहाँ पे जो होली का नाइट हो, इसलिए तुम जो मुझे ज्वाइन करने से मना कर रहे हो, मुझे माफ करना, लेकिन तुम्हारी ड्रेस देख के मुझे नहीं लगा था कि तुम कोई होली का नाइट हो, क्योंकि जो तुम्हारी ड्रेस है वो जो है काफी ज्यादा गंदी है।
क्यों?
और ये बोलता है फिर से मुझे माफ करना, जिसके बाद ये चला जाता है यहाँ से। यहीं पे फ्ले कह रहा होता है कि अगर मुझे जो है यहाँ पे अपने आप की रक्षा करनी है तो मुझे अपने कपड़ों को ठीक करना पड़ेगा, मेरे कपड़े ठीक होने से मेरे पास कोई भी नहीं आएगा, क्योंकि सभी लोग मुझे होली के नाइट समझेंगे।
क्यों? चलो
ठीक है पहले जाके हंटिंग करते हैं और यहाँ पे बहुत सारा पैसा जो है निकालते हैं। जिसके बाद फ्ले जो होता है एक रास्ते पे जा रहा होता है और ये बोलता है कि यहाँ पे जो है बहुत अजीब सी स्मेल आ रही है। फ्ले की तरह बोलती है कि असल में यहाँ पे जो है मरे हुए मॉन्स्टर जो है हर जगह गिरे हुए हैं, तुम जो इस हवा में सांस मत लेना वरना तुम मारे जाओ। फ्ले बोलता है कि तुमने बहुत जल्दी मुझे बता दिया।
के
जिसके बाद फ्ले की तलवार बोलती है कि अगर तुमने इस हवा में सांस ले लिया तो ये जो हवा है ये तुम्हारे अंदर जाएगी और यहाँ पे जो जड़ है वो जो है अंदर ग्रो हो जाएगी। तभी यहाँ पे बहुत सारे जो मॉन्स्टर होते हैं वो आते हुए दिखाई पड़ते हैं। यहाँ फ्ले की तलवार बोलती है कि ये जो मॉन्स्टर है ये जो है गोबलिंग मॉन्स्टर है और इनका जो हथियार होता है वो नेचुरल हथियार होता है। मेरा मतलब है ये जो हथियार है ये जो है यहाँ पे जो वुड होता है उसी से बनाते हैं और ये लोग काफी ज्यादा स्मार्ट होते हैं। लेकिन तुम टेंशन मत लो, जैसे तुमने बंदों को हराया था वैसे ही तुम इनको हरा सकते हो। जिसके बाद फ्ले कहता है ठीक है, ये जो होता है आगे बढ़ता है यहाँ पे जो है इनको मारने के लिए, लेकिन तभी यहाँ पे जो होते हैं कुछ सोल्जर आ जाते हैं और ये इन मॉन्स्टर के ऊपर हमला कर देते हैं। फ्ले यहाँ पे रुक जाता है। फ्ले की तरह बोलती है कि आखिरकार तुम ये क्या कर रहे हो? फ्ले बोलता है कि उन्होंने पहले हमला कर दिया तो मुझे लगता है कि मुझे हमला नहीं करना चाहिए। जिसके बाद फ्ले की तरह बोलती है कि यहाँ पे जो है कोई रूल नहीं होता मॉन्स्टर को मारने के लिए। तभी यहाँ पे एक और जो मॉन्स्टर की टोली होती है वो दूसरी तरफ से आ रही होती है। फ्ले की तरह बोलती है कि अब मुझे लगता है कि तुम्हें जो है इनकी हेल्प करनी चाहिए, ये जो है दो टोलियों में यहाँ पे जो है हमला कर रहे हैं इनके ऊपर, अब जाओ तुम जो अपना हीरो वाला रूप जो दिखाओ इनको। जिसके बाद जो फ्ले होता है वो यहाँ पे जाता है और यहाँ पे सभी को मार रहा होता है। और इस बार फ्ले के पास एक जो होती है शील्ड होती है, क्योंकि ये थर्ड स्टेज पे आ चुका है शागा के, और ये यहाँ पे जो फिजिकल अटैक और जो मैजिकल अटैक है वो साथ में इस्तेमाल कर सकता है। फ्ले यहाँ पे अपनी शील्ड की हेल्प से सभी मॉन्स्टर के जो हमले होते हैं उनसे बच रहा होता है और साथ ही उनके ऊपर भी हमला कर रहा होता है। यहाँ पे जो फ्ले की तलवार होती है ये बोलती है कि असल में इस शील्ड को संभालने के लिए तुम्हें काफी पावर लगेगी, लेकिन तुम जो बिल्कुल भी टेंशन मत लो, तुम जो पहले ही इसके लिए ट्रेंड हो। जिसके बाद हम देखते हैं ये सारे मॉन्स्टर को यहाँ पे जो होता है मार चुका होता है। फ्ले बोलता है मेरी ग्लटनी स्किल यहाँ पे जो है शांत हो गई है।
जो फ्ले की तलवार होती है ये बोल रही होती है, तुम ये कहना चाहते हो कि जो तुम्हारी ग्लटनी स्किल है वो जो है शांत हो गई है सिर्फ़ इन गोबलिन को मार के। तो जो फ्ले होता है वो बोलता है कि हाँ मुझे लगता है कि मैंने जो ट्रेनिंग की थी यहाँ पे जो स्किल को कंट्रोल करने की वो जो है काम आ गई है अब। फिर इसकी तलवार बोलती है कि शायद से हो सकता है, चलो कोई बात नहीं, तुम जो जल्दी से इनके कानों काट लो ताकि तुम्हें कुछ पैसे मिल सके। फ्ले जो होता है कानों को काट लेता है और यहाँ पे गिल के अंदर आ जाता है। यहाँ पे जो बंदे होते हैं वो फ्ले को ही देख रहे होते हैं। ये कहते हैं कि इस बंदे के पास दो बोरी यहाँ पे जो है गोबलिन के कान है। फ्ले फिर इसके बाद जो लड़की होती है उसको जो है कान दे रहा होता है। तभी यहाँ पे एक बंदा आ जाता है और ये बोलता है कि ये सब जो है हमारा है, तुम जो हमारे हवाले कर दो इनको, क्योंकि तुम जो हमारे मोन्स्टर फाइटिंग के बीच में आ गए थे। तभी यहाँ फ्ले की तलवार बोल रही होती है कि अगर फ्ले बीच में नहीं आया होता तुम जो यहाँ पे मारे जाते। तभी ये बंदा फ्ले के ऊपर हाथ उठा देता है। यहाँ फ्ले इसका हाथ पकड़ लेता है और इसका जो हाथ होता है वो तोड़ देता है। यही बंदे बोलते हैं कि तुम अभी भी इस लाइन में आए हो और तुमने जो है हमारे बंदे के ऊपर हमला किया, हम जो है तुम्हारा मार्क्स जो है उसे तोड़ देंगे।
ये
इसके बाद सारे बंदे यहाँ फ्ले के ऊपर ही हमला करना शुरू कर देते हैं। फ्ले एक एक करके सभी बंदों को यहाँ पे जो होता है हरा देता है। यहीं पे जो लड़की होती है ये बोलती है कि आपको पूरे हंड्रेड गोल्ड कॉइन मिलते हैं इसके लिए, जिसके बाद ये लेके जा रहा होता है। तभी यहाँ पे एक आवाज़ आती है कि ये सब किसने किया है। तभी हम देखते हैं वो आवाज़ किसी और की नहीं, जो लक्ष्या होती है उसी की होती है। लक्ष्या यहाँ पे आके पूछती है क्या ये सब तुमने किया है। जो फ्ले होता है वो बोलता है कि हाँ।
है।
तो लक्ष्या पूछती है क्या आखिर तुमने ये सब क्यों किया है। तो फ्ले यहाँ पे सब कुछ एक्सप्लेन कर देता है। फिर लक्ष्या कहती है इसका मतलब इन्होंने जो है पहले अटैक किया था इसलिए तुमने इनके ऊपर अटैक किया।
है।
तो यहाँ फ्ले बोलता है कि हाँ मैंने अपने बचाव के तौर पे इनके ऊपर जो है अटैक किया है।
के
जिसके बाद लक्ष्या बोलती है ठीक है। ये बोलती है लगता है तुम सही कह रहे हो क्योंकि इनके जो वेपन है वो भी जो है बाहर निकले हुए हैं।
ये
यही लक्ष्या बोलती है मुझे माफ करना, ये सब मेरी गलती है, यहाँ की सिक्योरिटी मेरी ज़िम्मेदारी है, लेकिन यहाँ पे कोई होली कैनाइटी नहीं है जो इनकी जो है देखभाल कर सके। भले ही ये कोई टेम्परेरी सिटी हो लेकिन फिर भी यहाँ पे जो बंदे हैं उनको जो है यहाँ पे होना चाहिए था। चलो ठीक है तुम जो यहाँ पे अब जा सकते हो। जिसके बाद जो लक्ष्या होती है ये बोलती है इन बंदों को कि तुम्हें जो है इस बार मैं छोड़ रही हूँ, लेकिन रात भर तुम्हें जो है आज जेल में रहना पड़ेगा ताकि तुम अपने जो किए है उस पर जो है सोच सको। तुम्हें जो है एहसास होना चाहिए कि तुमने कितनी बड़ी गलती की है यहाँ पे।
यहीं
यहीं पे जो फ्ले होता है वो सोच रहा होता है कि पहले मैं लक्ष्या की यहाँ पे जो है देखभाल किया करता था, लगता है लक्ष्या काफी ज्यादा यहाँ पे जो है ग्रो हो गई है अब। तभी लक्ष्या फ्ले को बुला रही होती है। यहाँ पे ये बोलती है तुम मेरी बात सुन भी रहे हो कि नहीं सुन रहे हो। तो यहाँ फ्ले बोलता है कि नहीं मैं आपकी बात सुन रहा हूँ। तभी जब मिली होती है ये बोलती है कि नहीं ये जो है झूठ बोल रहा है, ये आपकी बात को नहीं सुन रहा। और ये बोलती है कि तुमने जो है यहाँ पे जो मार्क्स है वो क्यों लगा रखा है, तुम क्यों तमीज नहीं है कि जो लेडी लक्ष्या है वो जो है यहाँ पे राजकुमारी है, तुम्हें जो है इनके आगे जो मार्क्स है वो हटा देना चाहिए था। तभी यहाँ पे जो गार्ड होता है ये बोलता है कि तुम जो इसे छोड़ दो, कई बार जो यहाँ पे कैनाइट्स होते हैं उनके लिए जो मार्क्स होता है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। लक्ष्या बोलती है कि वैसे मुझे जो है इसके मार्क्स से कोई भी दिक्कत नहीं है। जिसके बाद ये पूछती है कि वैसे तुम्हारा नाम क्या है। तो यहाँ फ्ले बोलता है कि मेरा नाम कॉर्पस है। तो लक्ष्या बोलती है कॉर्पस अगर तुम्हें फ्यूचर में कोई भी दिक्कत हो तो तुम मेरे पास आ सकते हो, मैं तुम्हारी हेल्प जरूर करूंगी। और प्लीज तुम जो अपने ड्रेस को यहाँ पे चेंज कर लो, मुझे जो है तुमसे बात करने में काफी ज्यादा दिक्कत हो रही है। अब बेचारा फ्ले यहाँ शर्मा जाता है और भाग जाता है। यहीं पे जो सोल्जर होता है ये बोलता है कि वैसे ये बंदा मुझे जो है इतना ताकतवर नहीं दिख रहा था, लेकिन फिर भी ये जो है बहुत ज्यादा ताकतवर है। आखिरकार ये जो है किस तरह का सोल्जर है। जिसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे जो फ्ले होता है वो बाहर आ चुका होता है। फ्ले की तरह बोलती है कि तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, तुमने जो है मास्क पहन रखा है तो कोई भी नहीं कह सकता कि तुम जो हो यहाँ पे फ्ले हो।
लेकिन
लेकिन लेक्सिया की बात मानते हुए तुम्हें जो है अपना जो कॉस्ट्यूम है उसे जो है चेंज कर लेना चाहिए, तुम्हारे जो कपड़े हैं वो काफी ज्यादा गंदे हो गए हैं। तभी यहाँ पे शॉप का ओनर होता है वो आ जाता है और ये बोलता है कि मैंने सुना है कि तुमने यहाँ पे बहुत सारे बंदों को मारा है। फ्ले बोलता है ये बात इतनी जल्दी कैसे फैल गई। जिसके बाद ये बंदा बोलता है मुझे माफ करना, मैंने अपने बारे में तो तुम्हें कुछ बताया ही नहीं। ये बोलता है कि मेरा नाम जोड़ है और मैं एक क्राफ्टमैन हूँ, मैंने तीन महीने पहले ही अपनी जो दुकान है वो जो है चालू की है।
जिस
इसके बाद जोड़ जो है अपनी दुकान में फ्ले को ले आता है। यहाँ फ्ले कहता है कि तुम ये कहना चाहते हो कि तुम्हारी दुकान में कोई भी बंदा नहीं आता है, है ना? अब तुम मेरी हेल्प चाहते हो, तुम चाहते हो कि मैं जो हूँ तुम्हारे जो कपड़े हैं उनको जो हूँ पहनूं और बाहर घूमूं ताकि लोगों को पता चले कि तुमने ये कपड़े बनाए हैं और वो जो है तुम्हारे पास आए। जोट बोलता है तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मैं जो हूँ कब से यहाँ पे जो हूँ एक ऐसा सोल्जर ढूंढ रहा था जो यहाँ पे बहुत ज्यादा बहादुर हो, अगर तुम चाहो तो हम दोनों मिलके अपना जो नाम है वो जो है ऊपर कर सकते हैं। तो फ्ले बोलता है ठीक है मैं जो हूँ तैयार हूँ।
जिस
इसके बाद जोट जो होता है यहाँ पे जो कपड़े होता है वो पहना देता है फ्ले को। जोट बोलता है कि इसके दस कोइन हो गए। फ्ले बोलता है मुझे लगा ये फ्री होगा। जोट बोलता है कि मैंने तुम्हारे लिए इसे जो है हाफ दाम पे लगा दिया है।
जिस
इसके बाद यहाँ पे जो फ्ले होता है वो कपड़े पहन के बाहर आ जाता है और ये बोलता है कि मैंने सारे पैसे एक ही दिन में गवा दिए, अब मुझे कल दोबारा हंटिंग करनी पड़ेगी, लेकिन उससे पहले मैं जो हूँ कुछ खाना खा लेता हूँ। तभी फ्ले कहता है कि बाहर के आगे यहाँ पे जो है इतनी भीड़ क्यों लगी है। फ्ले की तरह बोलती है मुझे लगता है कि जो यहाँ का खाना है वो जो है बहुत ज्यादा टेस्टी होगा। फ्ले बोलता है कि खाना कैसा भी हो बस मुझे जो है खाना है, वैसे भी यहाँ का जो खाना है वो थोड़ा सस्ता है तो मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं कि यहाँ का जो टेस्ट है वो कैसा भी हो। तभी फ्ले बार के पास पहुंच जाता है और ये देखता है कि बार के जो बंदे हैं वो जो है एक लड़की को देख रहे हैं। जो लड़की है वो फ्ले को देखती है। यहाँ फ्ले कहता है कि मैं अपनी नजरें इसके ऊपर से हटा ही नहीं पा रहा हूँ। तभी लड़की इसके पास आती है और ये बोलती है कि मैं तुम्हारा वेट कर रही थी फ्ले कब से। यहाँ फ्ले बोलता है ये सब क्या हो रहा है, इसे जो है मेरा जो चेहरा है वो कैसे दिखाई दे रहा है और साथ में इसे जो है मेरा नाम भी पता है।
जिस
इसके बाद ये लड़की बोलती है कि मेरा नाम जो है एरेसा है। उसके बाद ये लोग अंदर आ जाते हैं। यहाँ पे एरेसा बोलती है कि चाहो तो तुम अपना जो मास्क है वो उतार सकते हो, क्योंकि तुम मास्क पहनो या ना पहनो मुझे तुम्हारा चेहरा तो दिखाई देगा ही।
क्यों
यहाँ पे जो एरेसा होती है वो फ्ले को देख रही होती है, तो फ्ले को कुछ अजीब सा लगता है।
यहाँ
यहाँ एरेसा बोलती है मुझे माफ करना, असल में मेरी जो स्किल है वो जो है लोगों को बस में करने की है और ये कभी भी एक्टिवेट हो जाती है और एक बार मेरे कोई काबू में आ गया तो वो जो है मुझे प्यार करे बिना नहीं रह पाता।
और
एरेसा बोलती है कि मैं तुम्हें जो हूँ शुरू से देख रही हूँ, मैंने देखा था कि तुम जो कैपिटल के अंदर खड़े थे और साथ में तुम्हें जो है यहाँ पे ग्लटनी स्किल कैसे मिल गई थी, सब कुछ मुझे पता है। फ्ले बोलता है ये तो मुझे काफी लंबे समय से देख रही है। एरेसा बोलती कि मैं जो हूँ तुम्हें तब से मिलना चाहती थी जब से तुम्हारी जो ग्लटनी स्किल है वो जो है एक्टिवेट हो गई थी, लेकिन मैं जो हूँ यहाँ पे वेट कर रही थी, मुझे लगा कि तुम अपने आप ही मुझसे मिलने आ जाओगे, लेकिन तुम मुझसे मिलने नहीं आए, इसलिए मुझे जो है तुमसे मिलने आना पड़ा यहाँ पे।
जिस
इसके बाद फ्ले बोलता है अगर तुम मुझे जानती हो तो क्या तुम माइंड के बारे में जानती हो। तो यहाँ पे जो एरेसा होती है ये बोलती है कि नहीं, मैं इतना नहीं जानती उसके बारे में, क्योंकि वो जो है फ़र्स्ट जनरेशन की है और मैं जो हूँ सेकंड जनरेशन की हूँ, इसलिए मैं जो हूँ उसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानती।
क्योंकि इसलिए
वैसे तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने जो है गोबलिन मॉन्स्टर को मार दिया, वो जो है मेरे सर में कब से दर्द कर रहे थे, तुमने उनको मार के मेरे ऊपर जो है यहाँ पे एहसान कर दिया है, लेकिन मैं अभी तक नहीं ढूंढ पाई कि जो ककून है उसे जो है वहाँ पे किसने रखा था। उन लोगों को लगता है पता नहीं कि जो ककून है वो बड़ा होकर यहाँ पे जो है बहुत बड़ा मॉन्स्टर बन जाएगा और जो यहाँ पे कमज़ोर होली के नाइट है वो जो है उसे बिल्कुल भी नहीं रोक पाएँगे।
चलो
ठीक है, मैं जो हूँ अब मेन टॉपिक पे आती हूँ कि मैं तुम्हारा इंतज़ार क्यों कर रही थी।
ऐसा
ऐसा बोलती कि मेरे पास भी तुम्हारी ही स्किल है, लेकिन इसके अलावा भी मेरी जो है एक और आइडेंटिटी है, मैं जो हूँ एक गार्डियन हूँ यहाँ पे जो हूँ किंगडम की।
यही
यही ले बता रहा होता है कि जो ग्लेनिया है उसके ऊपर यहाँ पे जो है मॉन्स्टर ने हमला कर दिया है। तो यहाँ पे जो लेक्सिया होती है वो बोलती है ठीक है, हमें जो है उनको सपोर्ट करने के लिए जाना पड़ेगा।
यहीं
यहीं पे एरेसा बोलती है कि जो लेक्सिया है वो जो है मर जाएगी, जिसके बाद फ्ले काफी गुस्सा हो जाता है और ये बोलता है कि आखिरकार तुम ये क्या बकवास कर रही हो।
यहीं
यहीं पे जो एरेसा होती है ये बोलती है क्या तुमने यहाँ पे जो नफरत वाला जो आइलैंड है उसके बारे में सुना है। तो यहाँ पे फ्ले बोलता है कि तुम टॉपिक को चेंज मत करो।
तो
ऐसा बोलती है तुम टेंशन मत लो, ये जो टॉपिक है ये जो है तुम्हारे ही टॉपिक से जुड़ा हुआ है। ये बोलती है कि जो नफरत है वो कभी भी खत्म नहीं होती इंसानों के अंदर, वो जो है धीरे धीरे पलती रहती है यहाँ पे, और बाद में जब वो बहुत ज्यादा हो जाती है तो वो एक छोटे से मॉन्स्टर का यहाँ पे जो है जन्म ले लेती है।
और
उस मॉन्स्टर को पावर उन लोगों से मिलती है जिनसे इंसान नफरत करते हैं, जैसे होली के नाइट। होली के नाइट से सारे जो बंदे हैं वो जो है बहुत ज्यादा नफरत करते हैं, क्योंकि होली के नाइट जो इंसान है उनको काफी परेशान करते हैं।
क्योंकि
लेकिन यहाँ पे सभी होली के नाइट ऐसे नहीं होते, एक होली के नाइट ऐसी भी है जो यहाँ पे लोगों से काफी प्यार करती है, जिसका नाम लेक्सिया है। यहाँ पे वो जो है लोगों से बहुत ज्यादा प्यार करती है। सोचो जब वो मरेगी तो यहाँ पे सभी लोग बहुत ज्यादा दुखी होंगे, जिससे उस मॉन्स्टर को बहुत ज्यादा पावर मिलेगी और साथ में जो लेक्सिया है उसको भी जो है बहुत ज्यादा पावर मिलेगी और लेक्सिया का यहाँ पे जो है नया जन्म होगा और लेक्सिया को ऐसी पावर मिलेगी कि वो उन्हीं इंसानों को पैदा कर सकती है जो यहाँ पे जो किंगडम है उसकी भलाई के बारे में सोचते हैं।
सोचो
सोचो जो आने वाला किंगडम है वो जो है कितना ज्यादा अच्छा होगा। तो यहाँ फ्ले बोलता है आखिरकार तुम ये क्या बकवास कर रही हो, भी हो जाए मैं जो लेक्सिया को कुछ भी नहीं होने दूंगा, मैं उसे बचा के रहूंगा।
कुछ
जिसके बाद ये यहाँ से चला जाता है।
है।
ऐसा बोलते हैं कि जो मेरा प्लान है वो जो है बिल्कुल सही चल रहा है, अब इसे कोई भी नहीं रोक सकता। यहाँ पे यहीं पे फ्ले बोल रहा होता है कि यहाँ पे वजह कुछ भी हो मैं लेक्सिया को यहाँ पे जो हूँ बिल्कुल भी नहीं मरने दूंगा, मैं उसकी रक्षा करूंगा। अब यहीं पे एपिसोड खत्म हो जाता है। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी कमेंट कर दीजिएगा प्लीज, आपसे हाथ जोड़ के विनती है। अगर आप मेरे लिए 40 कमेंट कर गए तो मैं आपके लिए जो अगला वीडियो है वो बहुत जल्द लेके आऊंगा। तो मेरी ये आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज आप मेरे लिए 40 कमेंट कर दीजिएगा। चलिए ठीक है, मैं मिलूंगा आपको जो है अगले एपिसोड में, जब तक के लिए बाय बाय। और चैनल सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा साथ में। चलिए ठीक है, बाय बाय, मैं मिलता हूँ अगले एपिसोड में।